बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Raj english में। मैं हूं राज और आप देख रहे हैं Raj English YouTube channel. Friends, session 2017 से 20 वाले का पार्ट 1 का रिजल्ट अभी हाल फिलहाल में आया है bihar university के स्टूडेंट का। फ्रेंड्स, यदि आप भी सेशन 17 से 20 वाले के स्टूडेंट हैं तो आपको पता होगा कि फर्स्ट ईयर का रिजल्ट अभी हाल फिलहाल में आया है। फ्रेंड्स, बहुत सारे ऐसे रिजल्ट स्टूडेंट के आए हैं, पास भी हुए हैं और प्रमोटेड भी हुए हैं। और फ्रेंड्स, पेंडिंग्स में इस साल रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा संख्या में है, स्टूडेंट का कहना है। फ्रेंड्स, वैसे स्टूडेंट जो examination हॉल में प्रेजेंट हुए थे, परीक्षा दिए हुए थे, कुछ स्टूडेंट ऐसे भी हैं, उनका यह भी कहना है कि मेरा जो प्रेजेंस था examination हॉल में उसको रिजल्ट्स में एब्सेंट दिखा करके हमारा रिजल्ट जो है पेंडिंग्स में है। और कॉलेज में सुधरवाने जाने के बाद वहाँ पर कुछ दिक्कतें हो रही हैं जो मैं यहाँ पर एक्सपोज करना नहीं चाहूँगा। लेकिन फ्रेंड्स, अब जो 2019 में जो भी परीक्षाएं होनी है, चाहे वो सेशन 17 से 20 वाले के part-2 का एग्जाम, चाहे 16 से 19 वाले के पार्ट थर्ड का एग्जाम 3 का, या सेशन 18 से 21 वाले के पार्ट 1 का एग्जाम, यूनिवर्सिटी बिहार में जितनी भी है उस पर यह दबाव बनाया जा रहे हैं राजभवन की तरफ से कि वैसे यूनिवर्सिटी बिहार के जिसके सेशन लेट चलते हैं, जो असमय पर एग्जाम नहीं ले पाते हैं, वो अपना सेशन सुधार ले, या जितनी भी यूनिवर्सिटी है वो अपना परीक्षा कैलेंडर जल्द से जल्द जारी करे ताकि स्टूडेंट को पता चले कि हमारी परीक्षा कब होगी और उसी अनुसार वो अपना प्रिपरेशन करे, अपने परीक्षा का तैयारी करे। तो फ्रेंड्स, मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि सेशन 17 से 20 वाले के लिए परीक्षा कैलेंडर part-2 का परीक्षा कैलेंडर जारी कर दिया है और आपको उसमें बताया गया है कि इस तारीख से आपके परीक्षा होंगे, इस तारीख से आपके फॉर्म फिलअप किए जाएंगे part-2 का, और इस तारीख तक आपके रिजल्ट्स आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सेशन 17 से 20 वाले के लिए फ्रेंड्स तीनों फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर तीनों के लिए परीक्षा कैलेंडर जारी किया है। लेकिन फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो में आपको सिर्फ 17 से 20 वाले के part-2 का जो एग्जाम होने वाला है, एडमिशन वाली जो प्रोसेस है, वो तमाम जानकारी मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो आप बने मेरे साथ इस पूरे वीडियो में और चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने के साथ ही मैं आपको बता दूं कि जो भी स्टूडेंट पार्ट 1 का एग्जाम पास कर चुके हैं 17 से 20 वाले और वो part-2 का एग्जाम देने के लिए सोच रहे हैं, तो कई स्टूडेंट का यह कहना था कि सर part-2 में एडमिशन कब होगा। तो bihar university में फ्रेंड्स, जब आपके परीक्षा फॉर्म भरे जाते हैं part-2 का, तो उसी वक्त part-2 का जो एडमिशन जो प्रोसेस होता है उसका एडमिशन चार्ज और परीक्षा फॉर्म का चार्ज उसी वक्त ले लिया जाता है। तो आप एडमिशन के लिए परेशान ना हो, जब part-2 का जब एग्जाम का जो फॉर्म भरा जाएगा उसी वक्त आप अपने कॉलेज जाइएगा। यदि ऑफलाइन परीक्षा फॉर्म फिल होती है तो आप अपने कॉलेज जाइएगा और उसी वक्त आपके एडमिशन चार्ज और फॉर्म चार्ज ले लिए जाएंगे। और फ्रेंड्स, वैसे स्टूडेंट्स जो प्रमोटेड हो गए हैं किसी एक सब्जेक्ट में, जो प्रमोटेड हो गए हैं और वो part-2 का फॉर्म भरना चाहते हैं और part-2 का एग्जाम देना चाहते हैं, तो फ्रेंड्स आप part-2 का भी एग्जाम देंगे और जो प्रमोटेड हुए हैं आप जो भी सब्जेक्ट्स में, वो पार्ट 1 आप सेशन 18 से 21 वाले के साथ उनका एग्जाम अक्टूबर में होने वाला है, उनके साथ आप जो भी पेपर आपका छूटा है उनके साथ आप परीक्षा फॉर्म भरेंगे, उनके साथ आपका पार्ट 1 आप पार्ट 1 का एग्जाम देंगे और आपका पार्ट 1 क्लियर हो जाएगा। और फ्रेंड्स एक बात और जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यदि आप चाहते हैं कि हमारा पार्ट 3 का जो रिजल्ट होगा वो क्लियर होगा तो आपको part-2 में किसी भी तरह की लापरवाही नहीं बरतनी होगी। आपको इस तरह से रोल नंबर, रोल कोड, परीक्षा एग्जामिनेशन हॉल में, चाहे वो आपसे अटेंडेंस बनवाए तब, चाहे आप कॉपी पर लिखे तब, किसी भी तरह की रोल नंबर रोल कोड में गड़बड़ी ना करें और अच्छे से एग्जाम दे हर सब्जेक्ट का। क्योंकि फ्रेंड्स यदि एक भी पेपर आपका फंस जाता है part-2 में तो आपका पार्ट 3 का रिजल्ट भी क्लियर नहीं हो पाएगा। यदि आप चाहते हैं कि हमारे पार्ट 3 के रिजल्ट में कोई भी गड़बड़ी ना हो, कोई भी बाधा ना हो, तो आप किसी भी तरह से मेहनत करके आप part-2 का रिजल्ट पूरा क्लियर करें। इसमें एक भी सब्जेक्ट कोशिश करें कि प्रमोटेड में ना आए, तभी आपका पार्ट 3 का रिजल्ट क्लियर हो सकता है। अदरवाइज यदि part-2 में कोई भी दिक्कत हुई तो पार्ट 3 का रिजल्ट फंस सकता है, प्रमोटेड में हो सकता है, पेंडिंग में हो सकता है। फिर फ्रेंड्स हम डेट की बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स सेशन 17 से 20 वाले के part-2 का एग्जाम के लिए जो डेट निर्धारित किया गया है वह 25 सितंबर से। जी हाँ फ्रेंड्स, आपके एग्जाम 25 सितंबर से होंगे और जो रिजल्ट्स होंगे वह 30 नवंबर तक। याद रहे इसी साल में 25 सितंबर से आपके एग्जाम होंगे और 30 नवंबर तक आपके रिजल्ट्स आ जाएंगे। और फ्रेंड्स रही परीक्षा फॉर्म भरने की बात, तो परीक्षा फॉर्म 5 सितंबर तक भरा जाएगा। याद रहे 5 सितंबर तक आपका परीक्षा फॉर्म भरा जाएगा और ये कब से भरा जाएगा इसकी जानकारी अभी नहीं दी गई है। सिर्फ इतना जानकारी दिया गया है कि सेशन 17 से 20 वाले के part-2 का एग्जाम 25 सितंबर से होगा, उनका रिजल्ट 30 नवंबर तक आ सकता है और एग्जाम के लिए परीक्षा फॉर्म जो भरे जाएंगे वह 5 सितंबर तक आपके परीक्षा फॉर्म भरे जाएंगे। तो फ्रेंड्स 25 सितंबर से आपके एग्जाम है। इस बीच जो भी 2 से 2.5 महीने बचे हुए हैं, आप हर एक सब्जेक्ट्स को अच्छे से पढ़ें और part-2 clear करें, तभी आपका पार्ट 3 क्लियर हो पाएगा। तो फ्रेंड्स मैंने कोशिश की आपको ये जानकारी पहुंचाने की, जो भी यूनिवर्सिटी अनाउंस की है मैं कोशिश करता रहता हूं ये इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचा देने की हमेशा। तो फ्रेंड्स आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा और आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।